22 तारीख को अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी, उसके लेकर पूरे देश में उत्साही का माहौल है। और 22 तारीख को जो है पूरे देश में एक दीपावली की तरह उत्सव मनाया जाएगा, उसको लेकर जो है दीप बनाने का भी तैयारी पूरी जोर से चल रही है। हम आज दुमका के रखाबानी स्थित एक कुम्हार के घर में है जो दीप बनाने का काम कर रहे हैं, वो भी पूरे जोर शोर से लगे हुए हैं। चूँकि ये दीपावली के बाद एक ऐसा दीपावली आया है जो इनको उनके दी, दियों की डिमांड बढ़ चुकी है। हम उनसे जाने की कोशिश करेंगे। ये बताइए कि दीप बना रहे हैं और दीपावली के बाद ये दीप का लगभग बनना बंद हो जाता है, लेकिन इस बार दीपावली का चूँकि राम उत्सव है उसको लेकर जो है दीप बनाया जा रहा है, क्या कैसा तैयारी है?
इस बार हमारे प्रधानमंत्री जी बोले हैं हर एक घर घर में दीप जलाना है रामलला के उत्सव में और पूरे अपना अपना मंदिर में भी जलाएँ। इसके लिए हम लोग ज़ोर शोर से दीपावली के जैसा ही बना रहे हैं और सोच रहे हैं वैसा ही बिकेगा। इस ख़राब मौसम में भी हम लोग दिन रात मेहनत करके और बना रहे हैं और वही रामलला का दीपक जले और हम लोग को दीपक बिके, इसीलिए हम लोग बना रहे हैं।
कितने अब तक भी दीपक बना चुके हैं, कितने पीस, और इसको बनाने में कितनी मेहनत आपको करनी पड़ी है?
मेहनत तो इस ठंडा के मौसम में मेहनत बहुत ही अधिक मेहनत लगा है और लग रहा है। मेहनत में भी हम लोग बना रहे हैं, दस बीस हज़ार दीपक बना लिए हैं और अभी बना ही रहे हैं अभी तक।
और कितने आपको डिमांड, क्या लगता है कि कितने डिमांड होंगे जो शहर में जो है ये दीप का काम जोरे पर बनाने पर चल रहा है?
इस बार तो हमारे प्रधानमंत्री जी बोले हैं तो दीपक डिमांड होगा और घर घर में सब जलाएगा, इसी आशा से हम लोग बना रहे हैं।
क्योंकि ये दीपक जो है एक पहले दीपावली के में ही बनता था और अब जो है ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी, तो ये दूसरी बार कहीं ना कहीं दीपावली की तैयारी हो रही है। तो कुम्हारों में इसको लेकर कितनी खुशी है जो कि लोग जो है अब अब देसी दियों से जो है कम से कम दीप जलाएंगे।
इसमें हम लोग कुम्हार भाई को बहुत मतलब उत्साह है और बहुत खुशी है। जो साल में एक बार ही दीपावली आता था उसमें हम लोग दिया बेचते थे, इस बार दो बार दीपावली का जैसा ही दिया बनाने का हम लोग को मौका मिला है और वैसा ही बिकना हम लोग को सोच रहे हैं बिके, तो बहुत ही हम लोग को खुशी है और बहुत ही उत्साह हम लोग पंडित सब हैं।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रामदेव पंडित।
ये रामदेव पंडित थे। निश्चित रूप से इस बार जो है दशहरा के बाद दीपावली में जो है दीप बिकते थे और अब जो है अब वे रामलला के प्राण प्रतिष्ठा यानी कि 22 जनवरी को जो अयोध्या में राम ram mandir के अंदर भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी, तो उस समय पूरे देश में दिए जलाए जाएंगे और उसके लेकर भी जो है कुम्हारों के घर में भी खुशी का माहौल है। आप देख सकते हैं कि जो दिए ये सिर्फ अभी बनाए गए हैं, ये सूखने के लिए दिया गया है और ये सूखने के बाद ये दिए पूर्णतः तैयार हो जाएंगे। इसे जो है भट्टी में जो है पकाया जाएगा। भट्टी में पकाने जा पकाने के बाद जो है ये बाज़ारों में उतारने की तैयारी होगी। आ, हमारे साथ उनकी पत्नी है, उनसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये बताइए कि ये तैयारी कितने दिनों से चल रही है और कितनी खुशी है।
हम लोग का बहुत खुशी है। ये बहुत दिन से ये सब काम हम लोग कर रहे हैं। और बहुत मेहनत से ये सब बहुत मेहनत भी है, मेहनत से कर रहे हैं। यही दीपावली के जैसा ही है। दीपावली में एक बार हुआ और फिर इधर एक हुआ तो हम लोग का बहुत माने खुशी है कि हम लोग दोबारा दीपावली जैसा हो रहा है।
एक तो राम का पर्व था, दूसरा जो है ये दीपावली है, तो कहीं ना कहीं मेहनत के साथ भी पैसे की उम्मीद।
हाँ, पैसा की उम्मीद लेके हम लोग बना रहे हैं। क्या बोले, बहुत परिश्रम है और धूप भी नहीं हो रहा है। बहुत हम लोग इसे बना रहे हैं।
क्या नाम है आपका?
कुंती देवी।
तो ये कुंती देवी थी। उन्होंने कहा कि चूँकि ये चूँकि इस बार जो है मौसम भी उनका साथ नहीं दे रहा है, बावजूद इसके जो है वो ram mandir के प्राण प्रतिष्ठा के खुशी में जो दीपावली मनाया जाएगा, यही वजह है कि वो तैयारी जो है पूरी जोर शोर से लगे हुए हैं ताकि जो है लोगों के घरों में दीप जलाए जा सके। दुमका से विकास प्रसाद शाह, ABP न्यूज़।